दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमें अनअकैडमी पर फॉलो नहीं किया है तो वहां पर जाके फॉलो कर लें। इसके लिए आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा और अगर आपने इंस्टॉल ऑलरेडी कर रखा है तो हमें अनअकैडमी पर सर्च कर लें मोहित शुक्ला और उसे जाके फॉलो कर लें। इस पर आपको आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड सभी हर एक टॉपिक पर वीडियोज़ मिल जाएंगी और बहुत ही आसानी से आप उसको देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, और आज हम फिर से लेकर आए हैं आपके लिए Current Affairs के कुछ दस क्वेश्चंस और जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपके आने वाले सभी एग्ज़ाम्स के लिए। ठीक है, तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं इस सुबह के साथ आपका क्विज़। किस संस्थान को विश्व बैंक की सॉफ्ट लोन विंडो कहा जाता है? और इस क्विज़ के साथ हम जो कल का क्विज़ था उसका आंसर देंगे। कल का क्विज़ क्वेश्चन क्या था? कल का क्विज़ क्वेश्चन था कि विश्व अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है? आपने सभी ने कमेंट बॉक्स में कमेंट किया था, बिल्कुल सही कमेंट किया था। 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। तो चलिए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं Current Affairs का। आज है 30 जनवरी और हमारा पहला प्रश्न है, एफ थ्री श्रेणी के एक विशाल तूफान की चपेट में कौन सा देश आया था जो 80 वर्षों में सबसे मजबूत तूफान था? बताइए, अभी की न्यूज़ है ये। कौन सा वो देश है? चार ऑप्शन है, क्यूबा, चिली, मेक्सिको और कोस्टारिका। क्यूबा, क्यूबा पर तूफान आया था। एफ थ्री श्रेणी का तूफान क्यूबा में आया था। क्यूबा के राजधानी जो है, क्यूबा की राजधानी में हवाना में यह बहुत बड़ा तूफान आया था जिसमें चार लोगों की मौत हो गई थी और एक सौ पंचानवे लोग घायल हो गए थे। ठीक है, क्यूबा के राष्ट्रपति, यहाँ मैं आपको बताते हैं क्यूबा के राष्ट्रपति का नाम क्या है। क्यूबा के राष्ट्रपति का नाम मिगेल डियाज कैनल है। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए हम अपने अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किस फिल्म ने 25वें स्क्रीन एक्टर गिल्ड अवार्ड 2019 में शीर्ष फिल्म पुरस्कार जीता? कौन सी फिल्म थी, किसने स्क्रीन एक्टर्स गिल्ड अवार्ड जीता है? सबसे पहले हम ये देखेंगे स्क्रीन एक्टर्स गिल्ड अवार्ड कौन सा अवार्ड है। ये एक हॉलीवुड अवार्ड है, यानी कि अमेरिका में दिया जाता है। सबसे पहले इसकी स्टार्टिंग हुई थी 1995 में और 2019 में यह अवार्ड किसको दिया गया है? यह अवार्ड ब्लैक पैंथर को दिया गया है। अगला प्रश्न है, कौन सा देश दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक? इस्पात मतलब क्या होता है? इस्पात मतलब होता है स्टील। स्टील जो कि एलॉय है, यानी कि मिश्र धातु है, आयरन, कार्बन और कुछ अन्य घटकों की, अन्य धातुओं की, मुख्य रूप में आयरन और कार्बन ही होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब आपको ये बताना है कि इस्पात का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा देश बन गया है इस समय? बताइए कौन है वो? भारत। भारत अब विश्व का दूसरा सबसे बड़ा इस्पात का उत्पादक बन गया है। 29 जनवरी को मद्रास विश्वविद्यालय को अपनी अनुसंधान क्षमताओं के उन्नयन के लिए कितनी धनराशि सरकार द्वारा प्राप्त हुई है?
चालीस करोड़, पचास करोड़, सौ करोड़ या साठ करोड़? साठ करोड़ नहीं, पचास करोड़। उनतीस जनवरी को जो मद्रास विश्वविद्यालय में अनुसंधान क्षमताओं के लिए सरकार द्वारा पचास करोड़ की राशि प्राप्त हुई है। यह जो मद्रास विश्वविद्यालय है, यह अठारह में स्थापित हुआ था और यह भारत के सबसे पुराने शैक्षणिक संस्थानों में से एक है। ठीक है, अब देखिए अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में जॉर्ज फर्नांडिस जो कि अट्ठासी वर्ष के थे, अट्ठासी वर्ष में उनके निधन हो गया, वह कौन थे बताइए कौन थे? अभिनेता, राजनीतिक, क्रिकेटर, संगीतकार। वो राजनीतिज्ञ थे। जॉर्ज फर्नांडिस क्या थे? राजनीतिज्ञ थे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसलिए क्योंकि जॉर्ज फर्नांडिस पूर्व रक्षा मंत्री रह चुके हैं, पूर्व रक्षा मंत्री रह चुके हैं। कब, किस कार्य, किसके कार्यकाल में? अटल जी के कार्यकाल में। अटल जी के यानी कि अटल बिहारी वाजपेयी जी के कार्यकाल में उन्नीस सौ अंठानवे से 2004 तक जॉर्ज फर्नांडिस रक्षा मंत्री रहे और उन्नीस सौ अंठानवे के परमाणु परीक्षण और उन्नीस सौ निन्यानवे के कारगिल, कारगिल युद्ध में इनकी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका रही। और इसके साथ साथ ये बहुत ही अच्छे राजनीतिज्ञ भी थे और इनकी मृत्यु अल्जाइमर रोग से हुई है। अल्जाइमर रोग से पीड़ित थे, जिसके बाद इनकी मृत्यु हो गई है। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री सुरेश प्रभु ने भारत के सबसे भारत के पहले भौगोलिक संकेत स्टोर का उद्घाटन कहाँ किया है? केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री कहाँ किया बताइए? गोवा में किया। गोवा के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे में किया है। गोवा के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे में किया गया है। यह जो है भौगोलिक संकेत स्टोर यानी कि जीआई स्टोर जिसे भी कहते हैं, यह टर्मिनल पर पहली मंजिल पर स्थित है। इसमें एनजीओ, कारीगरों और किसानों के उपज के जितने भी उत्पाद हैं ये सब भी बेचे जाएंगे। ठीक है, और इसके साथ साथ हम ये देखेंगे कि गोवा का सीएम कौन है। गोवा का सीएम इस समय कौन है बताइए? गोवा का सीएम है इस समय, गोवा के सीएम है इस समय मनोहर पर्रिकर जी। मनोहर पर्रिकर जी जो इस समय अभी न्यूज़ में बहुत ही जैसे इनकी बीमारियों के बारे में चलता रहा कि अपने सीएम पद को छोड़ देंगे या उनको आ, मतलब रेस्ट दिया जाएगा, लेकिन इस समय वो करंट में गोवा के सीएम हैं। ठीक है, किस देश ने हाल ही में गन्ने के रस को राष्ट्रीय पेय घोषित किया है? राष्ट्रीय पेय मतलब नेशनल ड्रिंक घोषित किया गया है। किस देश ने किया है? पाकिस्तान, जो हमारा पड़ोसी देश है पाकिस्तान, इसने गन्ने के रस को राष्ट्रीय पेय घोषित किया है। गुलाम मुस्तफ़ा खान को किस क्षेत्र के लिए पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है? गुलाम मुस्तफ़ा खान को बताइए। गुलाम मुस्तफ़ा खान को संगीत के लिए पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। गुलाम मुस्तफ़ा खान भारतीय शास्त्रीय संगीत के संगीतकार रहे हैं और इन्हें पद्मश्री अवार्ड, इन्हें क्या दिया गया है? पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित हो चुके हैं 2000, ये पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित हुए हैं उन्नीस सौ इक्यानवे में।
पद्मश्री अवार्ड से ये सम्मानित हुए हैं उन्नीस सौ इक्यानवे में और पद्म भूषण से 2006 में। अब इस वर्ष इन्हें पद्म विभूषण प्राप्त हुआ है। ठीक है, अब अगले प्रश्न पर चलते हैं। ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2019 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच ने ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2019 का पुरुष एकल खिताब जीता है। इन्होंने पहली बार नहीं, सातवीं बार इस खिताब को जीता है। ठीक है, ये एक सर्बिया के, सर्बिया सर्बिया देश के टेनिस प्लेयर हैं। ठीक है ना, और इस वक्त सर्बिया के प्रेसिडेंट का नाम अलेक्जेंडर वोइस है। इस समय जो सर्बिया के राष्ट्रपति हैं उनका नाम अलेक्जेंडर वोइस है। तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। हाल ही में 2019 विश्व पैरा तारीख तैराकी चैंपियन आयोजित करने का अधिकार किस देश से छीन लिया गया? बताइए किस देश से छीन लिया गया? मलेशिया। हाल ही में मलेशिया से विश्व तैराकी चैंपियन आयोजित करने का अधिकार छीन लिया गया। ऐसा किसने छीन लिया? इंटरनेशनल पैरालंपिक पैरालंपिक कमेटी ने इस अधिकार को छीन आयोजित करने का अधिकार इस देश से छीन लिया गया है। वो भी उसका एक कारण होगा भाई, कोई ना कोई तो कारण होगा ही, क्यों छीन लिया। हाँ, उसका बहुत ही महत्वपूर्ण कारण था। क्यों? क्योंकि मलेशिया ने इजरायली एथलीटों को भाग लेने से प्रतिबंध लगा दिया था, इसलिए इन इनका आयोजित करने का अधिकार छीन लिया गया है। ठीक है, तो हो गया आज का करंट समाप्त हो गया है। इसके साथ अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे।